अब इस क्वेश्चन में कह रहा है construct a triangle A B C. एक ट्राइंगल ए बी सी बनाना है। तो देखिए ये एक ट्राइंगल ए बी सी है, A B and C, in which B C is 4.3 centimetre, angle C 45 degree का है और ए सी हमारा 6 सेंटीमीटर का है, राइट। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ मैंने ए बी बेस लिया है, लेकिन हमें ये तीन चीज़ें दे रखी हैं, तो अब हम ए बी बेस नहीं लेके बनाएंगे, अब हम बी सी बेस लेके बनाएंगे। इसको कैसे बनाएंगे, देखिए नेमिंग चेंज कर देंगे। ये था, ये अब हम बी सी रखेंगे इसको और ए इसको। अब देखिए बी सी दे रखा था हमें 4.3 सेंटीमीटर, एंगल सी हमें 45 डिग्री का दे रखा था और ए सी हमें 6 सेंटीमीटर का दिया हुआ था। तो अब हम ये वाली बनाएंगे, ये वाली नहीं बनाएंगे, क्योंकि इसमें हमें ये वैल्यू ए बी की नहीं पता है। हमें कुछ चीज़ ऐसी होती है जिसमें हमें हमें फिगर बनाने के लिए ट्रायंगल की बेस ज़रूरी होता है, तो हम उसको फ्लिप कर लेंगे जिससे कि हमें बेस पता चल जाए। तो चलिए हम अपना मैथ्स पैड ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले बी सी बना लेते हैं 4.3 सेंटीमीटर की। तो ये आ गया बी सी हमारी 4.3 सेंटीमीटर की। ये आ गया हमारा बी सी 4.3 सेंटीमीटर का। Now we will make 45 degree angle. तो for that we will put compass on C point and first we will make 90 degree angle. तो उसके लिए हमने एक आर्क ड्रॉ किया। With the same arc we draw one more arc and with the same we cut that arc again and we make now we will draw 90 degree angle first, right? Now we will make 45 degree angle. How we will make 45 degree angle? 45 degree is just half of 90 degree. So we make bisector of 90 degree, right? So we open our compass more than half and we make an arc over here, and with the same measurement we make an arc We cut that arc, right? And now we will join it, right? अब नाउ हमें AC बनाना है 6 सेंटीमीटर का, तो हम स्केल लेंगे और स्केल में कंपास में 6 सेंटीमीटर लेंगे। Now we put it on C point and cut that line. Where we cut it, we join B with that point, right? And this point will become A point. और हमारा AC था 6 सेंटीमीटर का। Now this is our answer. Let's do next question now. इस क्वेश्चन में कह रहा है construct a triangle in which AB equals to AC 5.2 centimeter. तो हम एक ट्रायंगल बना लेते हैं A, B and C, जिसमें AB और AC दोनों 5.2 सेंटीमीटर के हैं और एंगल A 120 डिग्री का है और हमें AD परपेंडिकुलर ड्रॉ करनी है BC पे, मतलब ये ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉ करनी है, 90 डिग्री का एंगल बनाना है। तो कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले हम अपना मैथ्स पैड ओपन कर लेते हैं। ए बी ड्रॉ करते हैं 5.2 सेंटीमीटर की, ये ए बी आ गई हमारी 5.2 सेंटीमीटर की। अब एंगल ए 120 डिग्री का बनाना है तो कंपास से ही बनाएंगे 120 डिग्री का एंगल। तो कैसे बनाएंगे, देखिए हमें पता है पहले हम एक आर्क ड्रॉ करेंगे, इससे जो पहली सेम आर्क से हम फर्स्ट आर्क कट करेंगे और उसी सेम आर्क से सेकंड जो आर्क कट करेंगे वो सेकंड वाली जो कट होगी दैट इज 120 डिग्री एंगल। तो देखिए उसको ज्वाइन कर दीजिए, ये आ गया। If you want you can measure it that whether it is 120 degree और नॉट। देखिए ये एग्जैक्टली 120 डिग्री का है, राइट। नाउ अब हमें ए सी 5.2 सेंटीमीटर का दे रहा है, तो हम अगेन स्केल लेंगे, कंपास लेंगे और कंपास में 5.2 सेंटीमीटर लेंगे, राइट। और we will put it on A point and draw an arc. Now we will join this point with B.
And where we get this cut, this is a point C, right? और ये है हमारा 5.2 सेंटीमीटर का। अब हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है AD पे, तो कैसे करेंगे देखिए। सबसे पहले कंपास लेंगे, BC का आधे से ज़्यादा ओपन करेंगे compass, and we will make an arc on both the side of BC, right? With the same measurement we draw an arc, and now we will join these, and this is a point D and this is perpendicular. AD is perpendicular to BC. Answer. Let's do next question now.